है भीम ताल की खुब सुरा सी लेक तो आप सभी लोग देख सकते हैं कि ता सुन्दर सब दिवारा है है उपार उची उची पहाड़ियां है और नीचे है बीच यो बीच में ताल और वहां बोटिंग भी हो रही है इस किनारे पर गई है नहीं पूलने के जहाँ नीमकरोली ब बाबाजी के दर्शन कर सकते हैं सब्धालू वहां पर लाइन पर लगे हुए है यहां से पैदल यात्रियों के लिए ना साइड से रस्ता बना दिया अब श्रही हो गया गड़ी है वह सब्सक्राइब यह है भारा नेचुरल और नहां से लग पानी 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 इसको लेके घर टू अ को दो कि और की अलक्लाइन वाटर की नेकर ना महीं लगें आज करा नी जबीड ऑनी खेत और लिया है अ करे दिया है अ हमारू कि अ सब्सक्राइब को बढ़ों को मेरा पहला और चोटों को मेरा डेल सारा असिरवाद तो दोस्तों आज ब्लॉग की सुरुवाद हो रही है सुबे के साड़े नौ बजे से और आज ना पित्र अमवाश्या के आप सभी को बहुत-बहुत बढ़ाईयां और आज हमारे पित्र ना जो सोला दिन तक इस धर्ती पर आये थे हमारे साथ रहे तो आज पित्र विसर्जन है तो आप सभी को पित्र अमवाश्या की धेल सारी सुपकामना है और आज की ब्लॉग की सुरुवात हो रही है मेरे सुबे के साड़े नौ बजे से और फिर से मैं आज जारी हो पहाड़ो हो गया है तो आप सभी को ले चलते हैं पहाड़ों के खुबसूरत वादियों में तो आप लोग बने रहना हमारे साथ और हमारे ब्लॉग को इंजॉय करना तो चलते हैं और निकलते हैं यहां से आज तो पौदू को पाने दे रखा है तो चलते हैं और आप सभी लोगों को क्या है तो चलते हैं निकल गए है अपनी जगदंबी का बिहार से पाहाडों के खुबसूरा साफर के लिए सब जी क्या कहना सब्सक्राइब आ चलते हैं अपने खुबसूरा सफर की और पाहाडों के खुबसूरा बाद्यों की और तो आप सभी को भी ले चकते हैं Anda हमारे साथ गने रहना है और हम पहुंच चुके हैं ब्लॉग चोराई पे तो हम पहुंच गए हैं पूच्छा पूल पर हम निकलेंगे यहां से सौट और यह है बाइपास यहां से खड़ाम के लिए तो हम पहुंच गए हैं हाइवे में और यह है नेशनल हाइवे भिंताल भवाली यहां पर पूरा रोड में काम लगा हुआ है तो यहां पर पूरा रोड में काम लगा हुआ है और यह यहां पर बन रहा है यहां आइस बीटी हलदवानी काड़ोदाम बस स्टॉफ पूरी एरिया में सारे पेड़ कटने के विए से पूरा साफ लग रहा है विल्कुल और यह है क्यों बोलते हैं इसको और यह में निटाब इंताल आगे को और दर को कहीं सितार गैंश कर दो कर दो कर दो कर दो कर सक दो ङड़ कर दो कर दो कर दो औह तो हम पहुते हैं वहीं ताल और यहां पे लॉट यहां पर गारी दोगी है तो आप सभी लोगों को बीम ताल के ना यहां से खुबसुरास पर नजारे दिखाते हैं और यह है भीम ताल की खुबसुरासी लेक तो आप सभी लोग देख सकते हैं कि ता सुन्दर सब यो आ रहा है यहां से उपर उची उची पहाड़ियां है और नीचे है बीच ओ बीच में ताल और वहां बोटिंग भी हो रही है उस किनारे पे गए हैं लोग गुमने के लिए तो आप सभी लोग भी हां से न हमारे हां उत्राखंड के भीम ताल के खुप सुरे से नजारे देख सकते हैं चलो तो चलते हैं और आप सभी लोगों को ना इहां से भी मतर का घख्कारा दिया हमने खुब स्थूर्श द्वलादी verkाया आप सभी लोग को कैसा लगा ना आप कमेंट करके बताना ना तो चलते हैं आगे आपको मिलते हैं आगे और दिखाते हैं कहां कहां पर हमारा थैस्ट होता है थाटा थाटा सा दुबने जाणें जाएंगा अपर है देवदार की पेड़ देवदार यह नहीं आज इतर चाम कम लगाएं आज इतर चाम कम लगाएं जय हो माता नंदा सुननन्दा आज तो बिल्कुली भीरनी है हो रहा है आज दुबने इतर चाम कम लगाएंग कर दो तो बिल्कुला ना अजूर आज भीरनी माम करकूं हमेशा ही जाम लगा रहता है पार्किंग अजकल थोड़ा से कम है इसमें गाड़ियां आते रह रहे हैं और जाते रह रहे हैं पर्शू से लगेगा पूरा यहां मेला बहुत ही ज़्यादा बीड़ होगी सरधालुआं की नवराज गये हैं नीम करोली बाबाजी के दरवार में जै हो नीम करोली बाबा सब पर अपनी कृपा दृष्टी बनाए रखना सब के दूखों को हरना तो आप सभी लोग भी यहा सद्धालू आप लाइन पर लगे हुए है यहां पर चोड़ा कर दिया वेसे यह रस्ता साइड से बना दिया क्या और यहां से पैदल यात्रियों के लिए ना साइड से रस्ता बना दिया अब श्रही हो गया गाड़िया इधासे जाएंगी पुलिस के बशका भी नहीं है आ और हम निकल गए है रानिखी पाली रोट में और अब सिदे आपको मिलेंगे पातली पातली में प्योंगे न चाही तो अने तीन गंटे होगे खरना आने तक अब पहाड बहुत सुन्दर लग रही है वासे कर दो तो समय पाद्री में और पातली में न पाली पी यह है अब पीपे है आ और अब हो यह उलिखाते यह दार और यह जब आते हैं तो यह है प्र अच्छा लगता है ठंदा ठंदा और यहां से भरे न धारे का पानी नैच्छरल पानी इसको लेके जाते हैं हम गर को कि क्या है यह अलकलाइन वाटर लेके जारहे हैं आजकल अलकलाइन करने के लिए ना काफी केमिकल का यूज किया जाता है तो यह पाटली में चाहे पीने के बाद आप चलते हैं पानी के पॉर्ण और आप सभी लोगों ना प्रादी के पीने के लिए पानी को पिया है और उपर आसमान में बादल लगे हैं नेली नेले आसमान में सफेद बारल हम लाज़ के हान'T तरह यह ने फशेछी के लिए इसो पosed पिर झ Wrap के लाज़ान तो इस टिसनेट बटन है रखी लिए है गाड़ है तो हम पहुंच गए हैं रानिखेत और यह माल रोट की एरिया सामने ठंडी रोट भी कहते हैं पहले से हम यहां घूमने आते थे तो अभी भी ने यहां पर गाड़ी रुक रखी है तो ठंडा ठंडा हो रहा है बहुत ही अच्छा लग रखा है पीछे की साइट ना पूरे बा पूरे घने घने जंगल है यहां पूरे इधर तो ज्यादा बाज भाज है बाज और बुरास तो बहुत कम और देवदार बाज बुरास और देवदार और बीज में पांगर पांगर के पेड़ भी है हां यहां बैठके दो कि दिन देख देखे हैं तो हम पूरे नर्सिंग स्टेडियम पर इधर की साइड तो खुला है उदर की साइड जो लोग देखने हैं वहां सब बंद कर दिया और यहां पर मातराणी का दरवार बनने लगिया है और हम पूश गहें SBI पे तो यह हरानी केद का SBI बंद करें दिद्धा मोहस सवका पंडाल लगने लग गया यहां पे तो हम पूश गहे हरानी के मार्किट में और यहां से लेते है समोश से और यह है रानी केद की मार्किट और हम आगे हैं पंड़े जी की दुकान में समवसे लेने अगरा लेली मैंने यहां से फ्रूट भी ले लिया तो अब चलते हैं सीधे हम घड़ को गाड़े नामने नीचे खड़ी का रिखिया और सीधे जाते हैं तो हम आगे हैं सीधे सौट रस्ते से पंथ कोटली वाली रस्ते से और यहां पर पूरे देवदार के शोगे पेड़ घास के नहीं बहुत एक चाहर आया दे कि रभेड़ प्रादपा आ अपक्राव यहां एक्रापा of एक्राव चाहर, एक का रप on बहुत म्र थाएर एक मैं मला रखें, एक मैं वारि को कि अपने अपने कुंशियारी को तिपॉला से उपर को कि अपने कुंशियारी को अपने कुंशियारी को अपने कुंशियारी अब चलते हैं और आपको सीधे घर पर मिलते हैं अब सब लिगाते हैं अब यहां से समान को बटोर के हेलो दूस्तों तो हम पहुंस गए हैं घर में और साम हो गी है पहुंस तो हम साड़े तीन बज गए थे उसके बाद चाय पानी किया और अम्मा अपने काम पर लगे हैं यहां पे ना मढवा असोज लगा है और मढवा चूट रखा है तो मढवे का जारा सा घर बहुत एक अलग सा सुकून मिलता है अपने घर आके अपना घर होता है कैसा भी हो वह पहाड में कैसा भी घर हो तो अपना घर घर होता है तो एक अलग सा सुकून मिल रहा है अपने घर आके अपने घर आने की खुशीना कुछ अलगी होती है तो आज हमने बहु अपने घर से सामने के पूरे नजारी दिखा देती हूं और यह है हमारा प्यारा सा घर और यहां पर अम्मा अपने मडवे की सफाई कर रही है और यह मडवा किस किस कुछ यह और यह सुन्दर साना जारा दिख रहा है और यहां पे न अम्रूद भी पके हैं पेड़ों में यह है हर्जु देपता की धूनी यह हो हर्जु देपता पूरी घास से आजकल ना इधर घास की घास है तो पूरा ढगजस रखा है साइट को तो दोस्तो आज का जो ब्लॉग है ना उसको यही पर समाप्त कर देते हैं क्योंकि ब्लॉग ना मेरा हलदवानी से सुरू हुआ है और हमारे गाउँ आखे खत्म हुआ है तो ब्लॉग काफी लंबा हो जाएगा कल से आपको गाउँ के ब्लॉग देखने को मिलेंगे तो आई होप आपको आज का ब्लोग अच्छा लगा होगा अच्छा लगा तो लाइक करना कॉमेंट करना अपने दोस्तों के सहां सेर करना जै दे भूमी जै भारत और शेवत्राखंड